नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। तो दोस्तों, cyclone Jawad Bay of Bengal में बन चुका है और जल्दी यानी उम्मीद की जा रही है कल तक ये पुरी में लैंडफॉल करने वाला है। तो आइए आज की इस क्लास में cyclone Jawad के बारे में सब कुछ जानते हैं। तो इससे पहले आगे बढ़े, आज का सवाल देख लेते हैं। तो दोस्तों, ये सवाल 2021 में प्रीलिम्स में आया था। तो आप देख सकते हैं तीन स्टेटमेंट है, आपसे पूछा जा रहा है इनमें से कौन सा करेक्ट है। तो अगर आपको आंसर मालूम है तो जरूर कमेंट सेक्शन में बताएं, नहीं तो क्लास के बाद इस पर हम चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों, मेरा नाम Kinjal Choudhary है और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Pathfinder चैनल पर। आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के बाद आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। इसके सिवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक है, तो आपको अगर Unacademy Subscription लेना है, लोन अवेल करना है, तो वहां पर आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके सिवा आपके मन में और कोई भी क्वेरी है विद रिस्पेक्ट टू Subscription, तो उसको आप वहां पर जरूर फिल कीजिएगा। तो दोस्तों, न्यूज में क्या है? न्यूज में है cyclone Jawad. तो दोस्तों, इसका स्पेलिंग वैसे जे ए डब्ल्यू ए डी है, लेकिन pronunciation is J O W A D, यानी जवाद। ये मोस्ट लाइकली पुरी में लैंडफॉल करने वाला है 5 दिसंबर को 2021, यानी कल तक ये लैंडफॉल कर जाएगा अगर आप ये वीडियो आज देख रहे हैं तो। तो ये इसके बाद जैसे आप देख सकते हैं आज 4 तारीख है, तो ऑलरेडी 4 तारीख को ये कुछ आंध्र प्रदेश के इलाकों के बगल से समुद्र में गुजरता हुआ जा रहा है, विशाखापट्टनम के बगल से गुजरता हुआ जा रहा है। तो इतने इलाकों में काफी बारिश महसूस की जाएगी और काफी बारिश होने वाली है। तो कोस्टल इलाकों में काफी बारिश भी होगी, साथ साथ स्टॉर्म सर्जेस भी देखने मिलेंगे। तो आप देख सकते हैं इस प्रकार से ये 5 तारीख को ही पुरी में लैंडफॉल करेगा और पुरी में लैंडफॉल करने के बाद ये फर्दर नॉर्थवर्ड मूव करेगा कुछ इस प्रकार से and along the coast graze करता हुआ जाने वाला है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, इस प्रकार से ये ग्रेज करने वाला है अलोंग the coast. तो दोस्तों, यहाँ पे एक आपसे आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा मैं साइक्लोनिक सर्कुलेशन के अलग अलग नाम होते हैं। अक्सर आप कमेंट सेक्शन में पूछते हैं लो प्रेशर एरिया क्या हुआ, डिप्रेशन क्या हुआ। तो दोस्तों, ये सारे के सारे अलग अलग प्रकार के टर्म्स हैं for cyclonic circulation. Cyclonic circulation यानी कि सरफेस पे लो प्रेशर सिस्टम बन चुका है और अपर एटमॉस्फेरिक में, अपर एटमॉस्फेयर में कुछ डाइवर्जेंस देखने मिल रही है, यानी हवा अपर एटमॉस्फेयर में बाहर की ओर निकल रही है, फैल रही है। तो इस प्रकार का अपर एटमॉस्फेरिक डाइवर्जेंस है और सरफेस पे आप देखें तो एक लो प्रेशर सिस्टम है। अब इनका अलग-अलग नाम होता है इन सारे के सारे साइक्लोनिक सर्कुलेशन का, depending upon the surface wind speed and इसके सिवा प्रेशर वाले फैक्टर भी होते हैं, लेकिन हम इसको सिंपलीफाई करते हैं एग्जाम पर्सपेक्टिव से। आप बस विंड स्पीड के टर्म्स में जानिएगा। वैसे तो विंड स्पीड्स नॉट्स में बताए जाते हैं, बट उसको सिंप्लीफाई करके मैं आपको किलोमीटर पर आवर में बताऊंगा। तो लो प्रेशर एरिया हम कहेंगे ये cyclonic circulation low pressure area है जब सरफेस पे wind speed less than 31 kilometre per hour हो। डिप्रेशन कहलाती है जब सरफेस पे विंड स्पीड 31 से 52 किलोमीटर पर आवर हो जाए। डीप डिप्रेशन कहते हैं जब स्पीड 52 से 63 किलोमीटर पर आवर हो जाए। अगेन सरफेस की बात हो रही है। साइक्लोनिक स्टॉर्म कहेंगे जब विंड स्पीड 63 टू 89 किलोमीटर पर आवर हो जाए। Severe cyclonic storm 89 to 119 kilometre per hour हो जाए। Very severe cyclonic storm 119 to 221 kilometre per hour हो जाए और super cyclonic storm more than 222 kilometre per hour हो जाए। तो अगर यहां पर हम बात करें तो आईएमडी ने जो मैप दिया है उसमें आप देख सकते हैं 3 तारीख तक ये एक डीप डिप्रेशन थी, यानी कि विंड स्पीड सरफेस पे 52 से 63 किलोमीटर पर आवर तक थी। और फिर वही 3 तारीख को बाद में ये बदलती है कुछ साइक्लोनिक स्टॉर्म में, यानी विंड स्पीड 89 किलोमीटर पर आवर तक हो जाएगी। 4 तारीख यानी आज इसकी स्पीड अगर आप देखें तो ये सिवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म की कैटेगरी में आ चुका है, यानी इसकी विंड स्पीड 89 से 119 किलोमीटर पर आवर होगी। और जब ये लैंडफॉल करने वाला होगा उस वक्त ये साइक्लोनिक स्टॉर्म होगा, यानी स्पीड कुछ 89 किलोमीटर तक पर आवर तक आपको देखने मिलेगी। इसके सिवा दोस्तों यानी कि इसकी जो एनर्जी है आप देखें तो कुछ वापस कम होती हुई दिख रही है। एंड क्योंकि यहाँ पे कहा जा रहा है कि ये जो northern part of bay of Bengal है, यहाँ पे जो पानी है रिलेटिवली ठंडी है, इस वजह से इसकी जो स्पीड है वो भी कम होती हुई दिख रही है। और ये भी कैटेगरी जो लो प्रेशर की है, साइक्लोनिक सर्कुलेशन की है, वो भी लोअर हो रही है। तो सिवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म से ये साइक्लोनिक स्टॉर्म में तब्दील हो जाएगा और उसके बाद ये डीप डिप्रेशन का रूप ले लेगा, यानी 52 टू 63 किलोमीटर पर आवर तक स्पीड रहेगी। और फाइनली जब तक इसकी हवाएं कोलकाता तक पहुंचेंगी तब तक ये डिप्रेशन का रूप ले चुका होगा, यानी स्पीड 31 से 52 किलोमीटर पर आवर हो जाएगी। तो दोस्तों अगर हम cyclone jawad की बात करें तो ये jawad जो टर्म है ये सऊदी अरेबिया ने दिया है। तो सऊदी अरेबिया का जो ये टर्म है इसका मतलब होता है जेनरस एंड मैग्नानिमस। तो काफी नाम भी रखे जाते हैं वहां पर। आप देख सकते हैं पिछले cyclone का नाम शाहीन था जो कि कतर ने नाम रखा था, और उसके बाद अब सऊदी का दिया हुआ नाम jawad रखा गया है। इसके बाद अगली जो cyclone आएगी वो श्रीलंका की दी हुई नाम असानी होने वाली है। तो आप देख सकते हैं इस प्रकार से नाम फॉलो कर किए जाते हैं। और इसके बाद जब मोका के बाद यमन में मोका cyclone आएगा तो वापस इंडिया का नाम, बांग्लादेश का नाम बिपरजॉय आपको देखने मिलेगा और फिर इंडिया का दिया हुआ नाम तेज देखने मिलेगा। तो दोस्तों ये cyclone के नाम वो हैं जो कि नॉर्थ इंडियन ओशन में आने वाले हैं। तो jawad अगर हम देखें तो आईएमडी का कहना है ये कोई एक्सट्रीमली सीवियर cyclone नहीं है, फनी, हुडहुड या फाइलिन जैसा। एंड ये एज ऑफ now उन्होंने कहा ये सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म है, 90 टू 100 किलोमीटर पर आवर तक की स्पीड देखने मिलेगी। और उन्होंने कहा है कि सारे cyclone आई नहीं बनाते, जो severe and extreme severe cyclones, severe and extreme cyclones होते हैं वही आपको आई बनाते हुए देखेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसकी आई बनती हुई आपको दिख रही है। तो ये एक स्ट्रॉन्ग सीवियर cyclone है जिसकी आई आपको देखने मिल रही है। लेकिन jawad की बात करें तो दोस्तों ये डॉपलर वेदर रडार आईएमडी ने पब्लिश किया है इसका मैप, तो आप देख सकते हैं इसकी इस वक्त कोई भी आई देखने नहीं मिल रही क्योंकि ये बहुत सीवियर एंड स्ट्रॉन्ग cyclone नहीं होने वाला है। तो दोस्तों अगर हम साइक्लोन्स की बात करें, भारत में दो सीजन देखने मिलते हैं। एक होता है प्री मानसून सीजन जिसमें cyclone आप देखें तो मई टू जून में बनते हैं, और एक पोस्ट मानसून होता है जब अक्टूबर नवंबर के आसपास cyclone देखने मिलते हैं। भारतीय सब कॉन्टिनेंट की जो टोटल कोस्ट लाइन है वो 8041 किलोमीटर की है और यहाँ पर लगभग टोटल जो वर्ल्ड में tropical cyclone आते हैं उसकी 10% cyclone भारतीय कोस्ट लाइन को हिट करती है। तो आप मैप में देख सकते हैं वो कौन से इलाके हैं जो वल्नरेबल हैं tropical cyclone से भारत में। तो east coast as well as west coast both are equally vulnerable, लेकिन ऐसा देखा गया है कि जो bay of bengal में भारत में ऑन एन एवरेज 5 से 6 tropical cyclone आते हैं, हिट करते हैं, जिसमें से 2 से 3 बहुत सिवियर हो सकते हैं। bay of bengal में यूजुअली 80% ऑफ cyclone देखने मिलते हैं, लेकिन ऑफ लेट मैंने जैसा कहा आपको दोनों ही इक्वली वल्नरेबल हो गए हैं। तो bay of bengal की अगर हम बात करें, जैसे jawad bay of bengal में बन रहा है, तो 58% ऑफ साइक्लोन्स जो bay of bengal में बनते हैं वो इंडियन सब कॉन्टिनेंट को हिट करते हैं, और बाकी आप देखें तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट तक नहीं आते हैं, अन्य देशों में चले जाते हैं, थाईलैंड वगैरह में आपको देखने मिलेंगे, उनका इंपैक्ट देखने मिलेगा। bay of bengal में यूजुअल केस में 5 गुना से ज्यादा cyclone देखने मिलते हैं कंपेयर टू अरेबियन सी। क्यों ऐसा होता है मैंने अन्य वीडियोस में ऑलरेडी कवर किया है, तो आप उसको जरूर देखिएगा, cyclone सर्च कीजिएगा तो आपको मिल जाएगा कि क्यों Bay of Bengal is more vulnerable and cyclones जो bay of bengal में बनते हैं वो डेडलियर भी होती है, यानी कि सिवियर कैटेगरी के साइक्लोन्स देखने मिलते हैं। लेकिन ऑफ लेट क्या हो रहा है दोस्तों, अरेबियन सी में भी काफी cyclone देखने मिल रहे हैं। ऑलरेडी मैंने इस पर भी वीडियो बनाई है क्यों अरेबियन सी में ज्यादा साइक्लोन्स बन रहे हैं, तो आप इसको अगेन सर्च कीजिएगा pathfinder चैनल पे, अरेबियन सी cyclone किंजल आपको मिल जाएगा। तो आप अगर स्टैटिस्टिक्स की बात करें, अगर हम देखें तो 2020 में हम इंडियन कोस्ट लाइन में 5 cyclone देखने मिले थे, जिसमें से 2 अरेबियन सी में आए से बने थे और 3 bay of bengal में बने थे। 2019 में देखें तो 8 cyclone देखने मिले, जिनमें से 5 अरेबियन सी में बने और 3 bay of bengal में। 2018 में 7 cyclone देखने मिले, जिसमें से 3 अरेबियन सी में और 4 bay of bengal में। क्यों ये चेंज हो रहा है मैंने ऑलरेडी कवर किया है, जैसा मैंने आपको बताया, तो आप उसको जरूर देखिएगा। दोनों एस्पेक्ट्स कवर्ड हैं, क्यों ट्रेडिशनली bay of bengal में ज्यादा cyclone होते हैं ये भी कवर्ड है, और क्या क्लाइमेट चेंज हो रही है, क्या ओशन में चेंजेस आ रहे हैं जिस वजह से अरेबियन सी में ज्यादा cyclone हो रही है, तो ये अन्य वीडियोस में मैंने कवर किया है, तो उसको आप जरूर देखिएगा। तो चलिए आज का सवाल देख लेते हैं। तो दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, 2021 का सवाल, तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, 2021 का सवाल है। तो पहला स्टेटमेंट है कि जेट स्ट्रीम सिर्फ और सिर्फ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होते हैं। स्टेटमेंट 2 कहती है कि सिर्फ और सिर्फ सम साइक्लोन्स आई डेवलप करते हैं। तीसरा अगर आप देखें तो तीसरी स्टेटमेंट है कि जो आई ऑफ cyclone होती है वहां पे टेम्परेचर 10 डिग्री से कम होती है कंपेयर टू दी सराउंडिंग्स। तो आपसे पूछा जा रहा है इनमें से कौन सा करेक्ट है, तो जल्दी से आंसर कीजिए। तो I hope आप लोगों ने आंसर कमेंट सेक्शन पे पोस्ट कर दिया है। तो दोस्तों अगर हम आंसर देखें तो आंसर is C two only, बस स्टेटमेंट 2 सही है कि सिर्फ और सिर्फ कुछ cyclone ही है जो कि आई डेवलप करते हैं, और यही आईएमडी ने भी कहा है कि jawad अगर हम देखें तो इसमें आई नहीं देखने मिल रही क्योंकि ये cyclone बहुत सिवियर नहीं है। जहां तक बात है जेट स्ट्रीम की दोस्तों, तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, सदर्न हेमिस्फीयर दोनों में ही जेट स्ट्रीम देखने मिलते हैं। ये देख सकते हैं आप, polar jet stream, sub tropical westerly jet stream, यहाँ पर भी सदर्न हेमिस्फीयर का sub tropical westerly jet stream है और यहाँ पे पोलर जेट स्ट्रीम आपको देखने मिल रही है। जहां तक बात है दोस्तों आई की, तो आई अगर हम देखें तो वहां पे काम रीजन होता है, फ्री ऑफ क्लाउड्स होता है एंड नॉर्मली सर्कुलर शेप का होता है। तो दोस्तों अगर हम आई देखें तो इसकी जो डायमीटर है 8 से 200 किलोमीटर तक की हो सकती है। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखें तो ये आप देख सकते हैं आई वॉल में हवा ऊपर उठती है, ऊपर उठ रही है इस प्रकार से यहाँ पर। और लेकिन कुछ हवाएं क्या होती है दोस्तों, वो कुछ इस प्रकार से आप अगर देखें तो वो इस फनल से लीक करती है और यहां से आप देखेंगे तो इस प्रकार से सबसाइड भी करती है। और जब ये हवा सबसाइड कर रही होती है, सबसिडेंस हो रही होती है हवा की, तो ऑब्वियसली सबसाइडिंग एयर है, तो ये इसकी अगर एटमॉस्फेरिक प्रेशर आप देखें तो धीरे धीरे इसको प्रेशराइज किया जा रहा है, क्योंकि ऊपर में एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम है, नीचे में प्रेशर हायर है, तो इसकी प्रेशर बढ़ रही है। तो ये अगर कंप्रेस की जा रही है तो क्या होगी, ये एडायबेटिकली वार्म होगी। कुछ वैसे ही जैसे आप हैंड पंप में हवा भरते हैं तो आपने देखा होगा कैसे उसका हैंड पंप गर्म हो जाता है, वो जो चैम्बर है हवा वाला वो गर्म हो जाता है क्योंकि आप कंप्रेस कर रहे हैं हवा को, तो कुछ वैसा ही नेचुरली यहाँ पर देखने मिलता है। तो इसी वजह से ये जो सिंकिंग एयर है ये एडायबेटिकली वार्म हो जाती है। तो आई ऑफ द cyclone अगर हम देखें तो यहाँ पे जो टेम्परेचर होती है थोड़ी ज्यादा होती है, कम तो बिल्कुल भी नहीं होती। तो वीकर साइक्लोन्स में अगर आप देखें तो जो आई है उसको क्लाउड से कवर कर दिया जाता है, तो इसलिए विजिबल आई देखने नहीं मिलती है। तो यही आपको जानना था, बहुत इंपॉर्टेंट था, 2021 का ये सवाल भी था। तो दोस्तों आज की क्लास पसंद आई हो तो लाइक जरूर करी कीजिएगा एंड Unacademy जब भी आए तो यूज द कोड KC10, अपने दोस्तों के साथ भी इस कोड को शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को भी शेयर करें, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। एंड Unacademy के इस चैनल Pathfinder को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों आपको बताना चाहूंगा, जब आप कोड KC10 for subscription use करेंगे तो इससे आपको मेरी गाइडेंस मिलती है, हैंड होल्डिंग मिलती है एंड मेंटरशिप मिलती है। तो बस आप ये कोड इस्तेमाल करें, उसके बाद मुझसे संपर्क करें। तो जो गाइडेंस है that will cover all subjects of GS, essay and geography optional, and answer writing में भी आपको जो मदद चाहिए होगी वो मैं प्रोवाइड जरूर करूंगा। इसके सिवा आपको कहना चाहूंगा, प्राइस हाइक की तारीख तय हो चुकी है, 9 दिसंबर को होने वाली है, एनुअल प्राइस हाइक है। तो उसके पहले ये आइडियल टाइम है Unacademy Subscription लेने का। आपको फ्री 3 मंथ्स एक्सटेंशन भी मिल रही है अगर आप अभी Unacademy Subscription लेते हैं। UPSC CSE Combat है तो संडे को होने वाला है, 4 करोड़ से ज्यादा की स्कॉलरशिप है, तो इसका फायदा उठाएं, एनरोल करें, use the code KC10। Free test series है, जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इनका भी हिस्सा आप बन सकते हैं। इसके सिवा लोन के लिए भी हम आपको लोन भी प्रोवाइड कर रहे हैं, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, फॉर्म फिल करें, KC10 code का इस्तेमाल करें और आपको लोन भी मिल जाएगी। इसके सिवा UPSC preparation में आईकॉनिक Subscription सबसे ज्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। One to one live mentoring भी होती है, स्टडी प्लानर मिलता है, मेंस क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस भी मिलती है इसमें आपको। इसके सिवा 2 साल की Subscription की प्लस की कॉस्ट है चौंसठ हजार आठ सौ रुपए, 2 साल की आईकॉनिक Subscription की कीमत है एक लाख चार हजार एक सौ पचहत्तर रुपए और 1 साल की ऑप्शनल Subscription की कीमत है चौबीस हजार सात सौ पचास रुपए। ये सारी कीमतें तब हैं जब आप कोड KC10 का इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी वो कोड जिससे आपको मेंटरशिप भी मिलती है, गाइडेंस भी मेरी मिलती है। तो UPSC CSE बैचेस 8 तारीख से स्टार्ट होने वाले हैं, 8 दिसंबर। हिंदी इंग्लिश बाइलिंगुअल तीनों में अवेलेबल है, 1 साल 2 साल दोनों ही बैचेस आपको देखने मिलेंगे, तो इनका हिस्सा जरूर बने। Thank you so much for joining, have a great day and let's crack it.